Tyoharo ka season shuru ho chuka hai और Tyoharo का नाम लेते ही सबको याद आती हैं मिठाइयाँ। और जब हम मिठाई का नाम लेते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है besan k laddu. तो आइए फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी जिसमें आप बनाएंगे ज़बरदस्त दानेदार laddu, वो भी kam ghee में और कम मेहनत के साथ। फ्रेंड्स, मैंने इसके लिए लिया है 1 cup besan और जितना मैंने besan लिया है उतना ही मैंने लिया हुआ है 1 cup suji यानी कि rawa. इन दोनों को हमें बहुत अच्छे तरीके से पहले मिक्स कर लेना है। मैंने इसके लिए नॉर्मल प्लेन besan लिया है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसके लिए दानेदार besan ही यूज़ करें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1/4 cup घी। मैंने इसके लिए टोटल 1 cup घी लिया है, उसी घी से मैंने 1/4 cup घी इसमें डाला है और अब इसे मैं बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ। घी अगर आपको कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा और डाल सकते हैं, पर 1/4 cup घी डालने पर ये बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाता है और इसमें अच्छे से मुठिया बनने लगती है। ये देखिए, हमें इसका आटा लगाना है और इसका आटा लगाने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ दूध। मैंने यहाँ पर 1 cup दूध लिया है। आप चाहें तो इसका आटा पानी से भी लगा सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत पानी ज़्यादा हो जाए तो भी आप निश्चिंत रहें, क्योंकि ये अगर गीला भी होता है तो भी परेशानी नहीं है, क्योंकि सूजी जो है वो प-, पूरी तरह से पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। मैंने यहाँ पे आटा दूध से लगाया है, आप चाहें तो इसे पानी से भी सान सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल गीला गीला सा टेक्सचर हो गया है। अगर ये इससे थोड़ा और भी गीला होता है तब भी आप निश्चिंत रहें, क्योंकि थोड़ी देर के बाद ये सूजी जो है पूरी तरह से उस पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा। ये देखिए हमारा आटा तैयार हो गया है। अब इसे 10 मिनट के लिए मैं इसी तरह से ढक करके छोड़ दूँगी। 10 मिनट के बाद हम इसे देखते हैं। ये देखिए बिल्कुल गीला गीला था हमारा आटा, अब ये बिल्कुल हार्ड हो गया है, टाइट हो गया है। अब इसे थोड़ा सा मैं अच्छे से मल लूँगी और मलने के बाद मैं इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बनाऊँगी। ये देखिए, ये है ना कितना हार्ड। बिल्कुल इसी तरह से आपको आटा लगाना है इसका। अब मैं इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ ले रही हूँ। आप चाहें तो इसे बेल कर भी बना सकते हैं। आप इसे दो तरीके से बना सकते हैं, जिस तरह से मैं बना रही हूँ आप ऐसे भी इसे कर सकते हैं, या फिर आप इसका पतला पराठा या रोटी बेल लें और उसे बिल्कुल पैन में हल्के घी के साथ कुरकुरा सेक लें। ध्यान दीजिएगा कि आप जो ये लोइयाँ बना रहे हैं वो बिल्कुल पतली हो, मोटी बिल्कुल भी ना हो।
देखिए, ये है ना, बहुत ज़्यादा मोटा भी आपको नहीं बनाना है, पतला रहेगा तो ये बिल्कुल चल जाएगा, बट बहुत मोटा आप इसका लोई ना तैयार करें। इसी तरह से जितने भी बेसन के छोटी छोटी लोइयाँ बनेंगी वो सारे हम इस तरह से दबा दबा कर हाथ से तैयार कर सकते हैं। इसे दो तरीके से भी, दो तरीके से बनाया जाता है फ्रेंड्स। मैं इस तरह से छोटी छोटी लोइयाँ बना करके उसे पतला कर ले रही हूँ। आप चाहें तो इसका रोटी या पराठा भी बेल कर बना सकते हैं। अब एक पैन में जो हमने 1 cup घी लिया था उसी से आधा घी मैं इस पैन में डाल रही हूँ और घी को हम मीडियम फ्लेम पर ही गर्म करेंगे। ये जो मुठिया हमने तैयार की है, जो छोटी छोटी गोलियाँ लोइयाँ हमने तैयार कर रखी हैं, उसे हमें इस घी में बिल्कुल मीडियम आंच पर, हाई फ्लेम पर आपको बिल्कुल भी इसे फ्राई नहीं करना है, नहीं तो आपका जो ये छोटा छोटा लोई है ये कच्चा रह जाएगा। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर या फिर लो फ्लेम पर अगर आप करते हैं तो और अच्छा होगा। इसे आपको गोल्डन होने तक फ्राई करना है, बिल्कुल कुरकुरापन इसमें आ जाएगा, तब तक हमें इसे इसी घी में फ्राई करना है। अगर आप इससे भी कम घी यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसका पराठा, जो रोटी का जो साइज़ होता है, नॉर्मल रोटी बेल लें और उसे आप तवे पर अच्छे से कुरकुरा सेक लें। उसमें आपको 1 से 2 चम्मच घी लगेगा, बहुत ज़्यादा घी नहीं लगेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर, कम आंच पे, हमें इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं तलना है, बिल्कुल कम आंच पर धीरे-धीरे इसे कुरकुरा होने तक हमें तल लेना है। ये बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स दानेदार Besan suji k laddu बनाने का। इस तरीके से आप कोई भी Laddu बना सकते हैं। इसमें Laddu के लिए हमें घी भी बहुत कम लगता है और समय भी बहुत कम लगती है। घंटों आपको बेसन भूनने के लिए झंझट भी नहीं करनी है इसके लिए, बहुत आसानी से। ये देखिए, ये हल्का हल्का गोल्डन होना शुरू हो गया है। इसे हमें भी थोड़ा सा और तलना होगा, बिल्कुल गोल्डन फ्राई हो जाएगा ये, तब तक हमें इसे फ्राई करना है। ये देखिए, अब ये लगभग तैयार हो गया है। अब इसे एक एक करके मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। इसी तरह से आपके जितने भी लोइयाँ बनी हुई रखी हैं उसे आप इसी घी में फ्राई करते जाएं। ये 1 cup घी में ही सारा काम आपका हो जाएगा, इससे ज़्यादा घी हमें इसके लिए बिल्कुल नहीं लगेगा। ये देखिए, अब ये मैंने दूसरा बैच भी डाल दिया है। चार पाँच चार पाँच करके आप इस तरह से 2 से 3 बार में इसे पूरी तरह से तलकर तैयार कर लें, फ्राई कर लें।
इस Laddu को बनाने के लिए सारा ट्रिक फ्रेंड्स सिर्फ ये जो आप इसे फ्राई करेंगे ना, सिर्फ इस पे ही आपका सारा ट्रिक है। इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर या फिर मीडियम फ्लेम पर ही आपको इसको कुरकुरा होने तक, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, बिल्कुल कुरकुरा क्रिस्पी होने तक आपको इसको फ्राई करना है। और ये बहुत जल्दी हो जाता है क्योंकि इसमें हमने शुरू में ही इतना घी डाल करके इसका आटा तैयार किया था ना, इसलिए ये बहुत जल्दी इसमें तेल में कुरकुरा हो जाता है। ये देखिए हमारा ये सारा जो है तैयार हो गया है। अभी भी देखिए हमारे जो पैन पे घी बचा हुआ है, ये घी अब हम आगे यूज़ करेंगे। अब इसे बहुत अच्छे तरीके से हमें ठंडा करना है। ये देखिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना इजीली ये टूट गया, बिल्कुल क्रिस्प साउंड आता है, बहुत ही जल्दी ये टूट भी जाता है। और अच्छे से ठंडा करने के बाद ही आप इसे तोड़ें, क्योंकि इसमें मोयन डला होता है ना, तो वो बहुत ही सॉफ्ट भी होता है, साथ ही इसमें कुरकुरापन भी बहुत अच्छा आता है। इसी तरह से अब हम सारे जो छोटे-छोटे हमने इसकी लोइयाँ तैयार कर रखी थी वो हमने तल लिया और अब इसे ठंडा होने के बाद हमने तोड़ भी लिया है। अब इसे हम मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए मैंने इसे मिक्सी में पीस लिया है, ये कितना दरदरा सा है। अब एक बाउल जो आपने यूज़ किया था उसी बाउल पे आप इसे डाल लें। अब जितना मैंने इसमें सूजी और बेसन लिया है उसी के मात्रा के हिसाब से डेढ़ cup मैंने इसमें दरदरा शक्कर लिया है। आप चाहें तो बिल्कुल पीसा हुआ शक्कर भी ले सकते हैं या फिर आप इसमें तगार भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने कटा हुआ इसमें मेवा डाला है, थोड़े से इसमें पिस्ता है, बादाम है, काजू है, ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स। और एक चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ इलायची पाउडर। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी भुनी हुई काली मिर्च, जो काली मिर्च होती है ना, उसे आप हल्का सा पीस लें या फिर आप दरदरा कूट लें, उसे भी डाल सकते हैं। उससे आपके Laddu का टेस्ट जो है और भी अच्छा हो जाएगा। पर मैं इसमें सिर्फ इलायची का पाउडर डाल रही हूँ और इन सबको अब हमें बहुत अच्छे तरीके से मिला लेना है। ये देखिए ये बहुत दरदरा सा है। अब जो घी हमारे पास बचा हुआ था वो घी मैं इसमें डाल रही हूँ। Laddu बांधने के लिए फ्रेंड्स हमें थोड़े सी घी की ज़रूरत होती है, पर हमें इसमें जो 1 cup घी लिया था वही बचा हुआ घी मैं इसमें डाल रही हूँ। अभी भी हमारे पास लगभग थोड़ा सा घी बचा हुआ है। इन सबको पहले मैं अच्छे से हाथ से मिक्स करने वाली हूँ। मिक्स करने के बाद अगर हमें लगता है कि हमें इसमें तो घी Laddu बांधने के लिए थोड़े से और घी की आवश्यकता है, तो जो घी हमारे पास बचा हुआ है वो भी हम इसमें मिला लेंगे। इसे मिलाने के बाद अगर आपको इसमें थोड़ा घी कम लगता है, अगर आपका Laddu सही से नहीं बनता है, तो आप थोड़ा सा घी इसमें और डाल सकते हैं। ये देखिए अब मैं आपको एक Laddu बांध कर दिखाती हूँ। ये बहुत ही आसानी से बन जाएगा Laddu और बहुत ही दानेदार Laddu बनता है। बिल्कुल हलवाइयों की तरह बनने वाला ये Laddu है और बहुत ही कम समय में और कम घी में बन जाता है फ्रेंड्स ये Laddu.
ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से ये Laddu बन जा रहे हैं। Laddu, besan k laddu ऐसे भी बहुत पसंद किए जाते हैं। बिल्कुल हलवाई स्टाइल Laddu घर पर बनाएं। मेरे घर पे भी ये Laddu बहुत पसंद किया जाता है और मैं कोशिश करती हूँ कि हर त्यौहार में ये Laddu ज़रूर बनाऊँ। ये देखिए फ्रेंड्स, है ना बिल्कुल दानेदार होटल स्टाइल वाला Laddu. ये लीजिए, तैयार है हमारा बिल्कुल होटल स्टाइल दानेदार बेसन सूजी का लड्डू। ये मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। वाओ, देखा ये कितनी आसानी से टूट गया और कितना दानेदार बना है। तो बनाएं फ्रेंड्स आने वाले त्योहारों में मेरी ये नई रेसिपी बेसन suji k laddu, वो भी kam ghee में और कम मेहनत के साथ। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Bye bye friends.